सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel की तरफ से नव वर्ष की बहुत बहुत बधाई। नई शिक्षा नीति आ चुकी है। जी हाँ, जी हाँ, नई शिक्षा नीति 2021 का बदलाव। उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए नया पाठ्यक्रम शुरू। वरिष्ठ संवाददाता वाराणसी। जी हाँ, देखते रहिए Prerana tv Channel. Prerana tv Channel की वीडियो को देखते रहे, नई नई जानकारियाँ पाते रहिए और लाभ भी उठाइए। आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए नए पाठ्यक्रम प्रारंभिक बाल अवस्था देखभाल और शिक्षा का शुभारंभ। सोमवार को राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने बीएचयू के विज्ञान संकाय सभागार में किया। तीन साल से छः साल तक के बच्चों के लिए तीन खंडों में बने इस पाठ्यक्रम को पायलट प्रोजेक्ट के तहत सेवापुरी ब्लॉक के आंगनबाड़ी केंद्रों में शुरू किया जाएगा। यहाँ तीन से छः माह का शिक्षण देने के बाद इसे राज्य में लागू करने का प्रस्ताव राज्य सरकार को दिया जाएगा। इसके बाद यह पाठ्यक्रम प्रदेश के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर संचालित होगा। चार दिवसीय दौरे के पहले दिन राज्यपाल ने बीएचयू में आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को तीन दिन के प्रशिक्षण कार्यक्रम में नए पाठ्यक्रम की पुस्तिका भी विमोचन किया। यह विद्या भारती की ओर से तैयार किया गया है। इसमें बच्चों के लिए कविताएँ, खेल के साथ मोरल साइंस समेत अन्य मनोरंजन विषयों को समावेश किया गया है, ताकि बच्चों को पढ़ने के प्रति लगाव हो सके।
अभी तक आंगनबाड़ी केंद्र पर केवल पहल नाम की एक पुस्तिका से पढ़ाया जाता था। बच्चों को शुरुआती शिक्षा संस्कृत होनी चाहिए। राज्यपाल ने आंगनबाड़ी कार्य प्रतियों से कहा कि नई शिक्षा नीति में बहुत बल है। इसमें चार वर्ष चार से पाँचवा, पाँच से छः वर्ष की शिक्षा आंगनबाड़ी केंद्र का भाग है। भारत का भविष्य बनाने के लिए नन्हे मुन्नों को संस्कृत शिक्षा दी जानी चाहिए। बच्चे को आठ वर्ष तक जो सिखाया व पढ़ाया जाता है, उसका अस्सी फ़ीसदी उनकी आदत में ढल जाती है। इसलिए प्रारंभिक शिक्षा अति महत्वपूर्ण है। जी हाँ, इसलिए प्रारंभिक शिक्षा अति महत्वपूर्ण है। उन्होंने बताया कि आंगनबाड़ी में आने से पहले बच्चे अपने घर में देखी सुनी हुई चीज़ों व व्यवहार को लेकर आंगनबाड़ी में आते हैं। इसलिए आंगनबाड़ी को बच्चे के अंदर की कमियों को दूर कर उसी के अनुरूप बात व्यवहार, जी हाँ, उसी के अनुरूप बात व्यवहार, पढ़ाई, खेल आदि क्रियाकलाप करें। पच्चीस लाख आंगनबाड़ी केंद्रों में इस सत्र से शुरू होगी। जी हाँ, पच्चीस लाख आंगनबाड़ी केंद्रों में इस सत्र से शुरू होगी प्री प्राइमरी कक्षाएँ। जी हाँ, प्री प्राइमरी कक्षाएँ। इस अनुसरण को ऐसी ही कुछ, ऐसी ही कुछ आदतों को हम सबको मिलकर घर से ही बच्चों को उनके अंदर कमियों को दूर करना चाहिए। हमें ध्यान देना चाहिए कि हमारे बच्चों के अंदर क्या कमियाँ हैं, हमारे बच्चे क्या नहीं समझ पा रहे हैं। हमें उसी के अनुरूप बात व्यवहार, पढ़ाई, खेल, हर क्रियाकलापों पर ध्यान देना चाहिए। पहली शिक्षा कही गई है कि घर से ही है। तो मेरे इस वीडियो को जो भी देख रहा हो इस वक्त, मैं उन माताओं, बहनों, भाइयों से निवेदन करूँगी कि बच्चों पर, खासकर छोटों बच्चों पर हमें हमेशा ध्यान देना चाहिए कि हमारे बच्चे की मानसिकता क्या है, हमारे बच्चे की सोच कैसी है और अपने बच्चों की सोच कैसे बदल सकते हैं। उनको रहन सहन की तरीके बताना, ये सब माताओं पे निर्भर करता है और घर के गार्जियन के ऊपर। अगर हम अपने बच्चों को छोटे से ही संस्कार सिखाएंगे तो हमारे बच्चे संस्कारी होंगे। कुछ घरों में लड़के और लड़कियों का भेदभाव होता है, हमारे बच्चे भी बचपन से ही यही सीखते हैं। तो आइए हम लोग भेद मिटाएं लड़के और लड़कियों का। लड़के लड़की एक समान की तरह हम लोग पालें और उनके साथ अच्छा व्यवहार करें। हमारे बच्चे संस्कारी होंगे तो हमारा जीवन भी सफल हो जाएगा। हम आज जो उन्हें सिखाएंगे, कल बुढ़ापे में वही हमको वो सिखाएंगे। तो सभी का आदर करना चाहिए, बड़े बुज़ुर्ग का, अपने बच्चों को भी शिक्षा देती रहना चाहिए। लेकिन ये होगा कैसे? जब हम माता पिता खुद बड़ों का आदर करेंगे तब बच्चे भी आदर करना सीखेंगे। जब हम स्वयं आदर नहीं करेंगे तो हमारे बच्चे भी आदर नहीं करेंगे। हमारे सास ससुर या माँ बाप कितने भी कठोर हों, उनके साथ हमें कठोर व्यवहार नहीं करना चाहिए। वही चीज़ हमारे बच्चे भी नोटिस करेंगे तो उनका भी व्यवहार उसी प्रकार होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर दीदी आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आपके उज्जवल, आपके बच्चे का भविष्य उज्जवल हो 2021 में। आपके सारे परिवार को हमारी तरफ Prerana tv Channel की तरफ से बहुत बहुत हार्दिक बधाई। आज की वीडियो में इतना ही दीदी, धन्यवाद।